Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां अपलोड करता हूं BSc mathematics, physics and IIT JAM foundation से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स। इस वीडियो में बात करने वाले हैं Discrete Mathematics के टॉपिक Relation के बारे में। Relation से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं आप हमारे PLAYLIST में जाकर देख सकते हैं। Discrete Mathematics, even BSc mathematics जो भी आप हमारे PLAYLIST में जाकर देख सकते हैं, विजिट करें PLAYLIST। एंड यहाँ पे हम बात कर रहे हैं पर्टिकुलरली टॉपिक Relation के बारे में। Relation के इंट्रोडक्टरी पार्ट जो है वो सारे आप हमारे PLAYLIST में जाकर देखें, क्योंकि अगर आपको सारे क्लियर है तो then you can watch this video and वो आपको बहुत इजीली समझ में भी आएगा। सो, ये पढ़ने से पहले आपको बहुत सारे प्रॉपर्टीज पढ़नी पड़ेगी, जिसमें हम बात कर रहे हैं Relation जो होते हैं उसमें reflexive relation, irreflexive, symmetric, anti symmetric, asymmetric and then आता है हमारे पास में transitive Relation। अब transitive Relation नाम से पता चल रहा है transitive है, सो transitive एक प्रॉपर्टी होती है मैथमेटिक्स में, और उसको अगर मैं इन जनरल अगर आपसे कहूँ ना, तो ए अगर बी का फ्रेंड है, बी अगर सी का फ्रेंड है, सो बाय डिफॉल्ट क्या कह सकते हैं कि ए जो है वो सी का भी फ्रेंड होता है। ठीक है, तो ये मैथमेटिक्स की प्रॉपर्टी होती है, इसको अपन कहते हैं यहाँ पे transitive प्रॉपर्टी। तो यार उसका मतलब इसके Relation में क्या मीनिंग हुआ इसका, उसके बारे में बात करते हैं। A relation R on a set is said to be transitive if X related to Y and Y related to Z, then Z, X जो होगा वो Z से रिलेटेड होगा और X Y Z जो है सारे एक सेट से बिलोंग कर रहे हैं। मान लीजिए मैंने एक सेट लिया यहाँ पे A, और ये A सेट जो है वो हमारे पास में 1 2 3 सेट हो गया, इसका मैंने ऑर्डर्ड पेयर बनाया। अब देखो Relation जो होता है वो सारे ऑर्डर्ड पेयर ही होते हैं, ऑल आर ऑर्डर्ड पेयर जितने भी होते हैं वो Relation होते हैं। ठीक है, अब इनमें से हम बात करते हैं भैया कुछ एग्जाम्पल लेके। तो पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि transitive Relation का मतलब क्या हुआ। मान लीजिए अगर मैंने यहां से दो ऑर्डर्ड पेयर उठाए 1 2 एंड 2 1, तो अगर मैं यहां से इसका transitive फाइंड करना चाहूंगा, या 2 3 ले लेता हूं, चलो एक काम करते हैं 2 3 ले लेते हैं। ये मैंने एक ऑर्डर पेयर उठाया। अब भैया यहां से है ना, ये आपके पास में दो एलिमेंट है वाई वाई, ये एक्स है, ये वाई है, ये वाई है। तो अगर मैं वाई को हटा देता हूं तो एक्स जो है वो क्या होना चाहिए, इससे रिलेटेड होना चाहिए। सो बेसिकली सेट के अंदर 1 3 वाला एलिमेंट भी होना चाहिए, तब जाके ये transitive Relation बनता है। ठीक है, बात करते हैं इसके बारे में। फॉर एग्जाम्पल आर वन, अब आर वन के अंदर देखो ये 1 है, ये एक्स, ये एक्स, ये वाई, ये वाई आर जेड टाइप का है ही नहीं इसमें, 1 1 2 2। So this is a symmetric, आप कह सकते हो। देखो सबसे पहले आता है रिफ्लेक्सिव, मैं स्टार्टिंग से इसको करने की कोशिश कर रहा हूं। रिफ्लेक्सिव के अंदर क्या होता है, जितने भी इटसेल्फ वाले हैं ना वो सारे होने चाहिए। अब यहाँ इटसेल्फ वाले कितना, 1 2 3, डायगोनल में जो होता है वो इटसेल्फ होता है। इन जनरल मैं ऑर्डर्ड पेयर की बात कर रहा हूं, जब आप ए क्रॉस ए का करते हो, मैं इस एग्जाम्पल के बिहाफ पे आपको समझा रहा हूं। तो ए वन यहाँ पे ना 1 1 2 2, यार 3 3 भी होना चाहिए था ना, सो ये रिफ्लेक्सिव तो नहीं होगा।
बात आती है यहाँ पे इररिफ्लेक्सिव की। इररिफ्लेक्सिव कहता है कि आप यहाँ पे क्या करो, one one two two three three को तो ले लो, लेकिन इररिफ्लेक्सिव कहता है उसके अंदर one one two two three three type के होने भी नहीं चाहिए, इसके अलावा आप किसी को भी ले लो, इररिफ्लेक्सिव हो जाएगा ना इनके अलावा। तो ये तो यार इररिफ्लेक्सिव भी नहीं होता, दिस इज नॉट इररिफ्लेक्सिव। बात आती है सिमेट्रिक की। तो सिमेट्रिक कैसे होगा? सिमेट्रिक में क्या होता है, वन वन है, टू टू है, तो ये सिमेट्रिक हो जाएगा, ठीक है, ये सिमेट्रिक हो जाएगा क्योंकि बाय डिफॉल्ट one one two two बराबर है, सिमेट्रिक हो गया। एक से ज्यादा रिलेशन हो सकता है ना, सिमेट्रिक हो गया। फिर बात करते हैं एंटी सिमेट्रिक, एसिमेट्रिक हो नहीं सकता ये। transitive होगा या नहीं होगा? जब मैं कह रहा हूं कि वन टू से रिलेटेड है, टू थ्री से रिलेटेड है, तो वन थ्री से रिलेटेड होगा। यहाँ पे डिस्टिंक्ट एलिमेंट ही टू है, तीन एलिमेंट ही नहीं है, दो ही फ्रेंड है, आपस में फ्रेंडशिप कर रहे हैं, तीसरे वाले को कोई पूछ ही नहीं रहा है, तो भैया this is not a transitive, ये transitive Relation भी नहीं होगा। इसके बारे में बात करते हैं आर टू के बारे में। अब आर टू जो आपके पास में एक सेट है, इसमें ये एक्स हो जाएगा, ये वाई हो जाएगा, ये जेड हो जाएगा, बट यहां पे इस सेट के अंदर जो इन दोनों को वाई को हटाने पे जो बन रहा है ना, वो ऑर्डर्ड पेयर बन रहा है वन थ्री। वन थ्री अगर इसके अंदर होता है तो ये साला सेट बनता है और ये transitive Relation होता है। पर वन थ्री इसके अंदर है ही नहीं, क्या हो जाएगा, does not belongs to R two. मतलब क्या हो गया कि एक्स और वाई तो आर से बिलोंग कर रहा है, वाई जेड भी आर से बिलोंग कर रहा है। Basically I can say one two R से बिलोंग कर रहा है, ठीक है, वन टू आर से बिलोंग कर रहा है, टू थ्री भी आर से बिलोंग कर रहा है, आर टू से बिलोंग कर रहा है सेट से। लेकिन जब आप इन दोनों को हटा देते हैं, one three does not belongs to R two, पर यार वो तो होना चाहिए ना, हमारा transitive वाला प्रॉपर्टी ये कहता है, तो ये क्या हो जाएगा, नॉट transitive हो जाएगा, this is not a transitive. तो transitive कौन सा होगा, ये वाला हो जाएगा। अब एक से ज्यादा सेट दो तीन प्रॉपर्टी सेट की कंटेन कर सकता है, सिमेट्रिक भी हो सकता है, transitive भी हो सकता है, रिफ्लेक्सिव भी हो सकता है। यस ऑफ कोर्स हो सकता है ना। फॉर एग्जाम्पल ये देखो, one one two two three three, क्या होगा, रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, transitive. अगर मैं ट्रांजिटिविटी की बात करता हूं तो देखो ये अगर मैं इसके साथ में transitive लिखूंगा ना, तो भैया वन टू भी इसके साथ में होना चाहिए, और नहीं सॉरी ये transitive हो भी नहीं सकता, ये transitive हो भी नहीं सकता। This is one, this is one, all are distinct. अब अगर मैं इसमें लिखता हूं, इस सेट के अंदर और एलिमेंट ऐड कर देता हूं, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिख दिया two three three one and two one, तो अब देखो ये क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव है, यस तीनों हैं, उसके अलावा आप किसी को भी लो रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। इटसेल्फ वाले सारे होने चाहिए रिफ्लेक्सिव। क्या ये सिमेट्रिक होगा? भाई सिमेट्रिक है तो टू थ्री है ना, तो उसके अंदर थ्री टू भी होना चाहिए, वन थ्री है ना तो उसके अंदर वन थ्री भी होना चाहिए, टू वन है ना तो उसके अंदर वन टू भी होना चाहिए। ये तो नहीं है ना नॉट सिमेट्रिक बट transitive है। कैसे? इसका रिलेशन अगर आप हटाओगे तो टू वन इसके अंदर प्रेजेंट है। तो ये क्या हो जाएगा? रिफ्लेक्सिव एंड transitive हो जाएगा। तो ऐसे करके यार आप बहुत इजीली इसको पढ़ सकते हैं। वेरी इजी टॉपिक है। I think आपको पूरा टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। So thanks for watching my video keep watching MS Maths और इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you bye bye.